हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं चैनल Campus News. दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर का जिन कोर्सेज का अभी तक जो है एडमिशन स्टार्ट नहीं हुआ है, आखिर उनका एडमिशन जो है कब तक स्टार्ट किया जाएगा, आज हम ये चर्चा करने वाले हैं। साथ में जो है सेकेंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर का जिन कोर्सेज का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया गया है, खासकर बीए प्रोग्राम का, तो आखिर उनका रिजल्ट जो है कब तक डिक्लेयर किया जाएगा, आज हम ये भी बताने वाले हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा, ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, बहुत सारे छात्र हैं, चाहे वो थर्ड सेमेस्टर के छात्र हो या फिर फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र हो, बार बार हमसे यही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर उनका जो है जिन कोर्सेज का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं किया गया है, आखिर उनका रजिस्ट्रेशन जो है कब तक स्टार्ट किया जाएगा। क्योंकि आपको बता दूं कि उनका जो है डेट शीट भी जो है रिलीज़ कर दिया गया है। जो फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र हैं उनका जो है तीस नवंबर से, और जो थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं उनका जो है सोलह नवंबर से एग्जाम स्टार्ट है। लेकिन अभी तक ना तो उनका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ है, ना तो उन्हें जो है सिलेबस पता है, और ना ही जो है उन्हें स्टडी मटेरियल मिला है। ऐसे में जो है वो कैसे एग्जाम देंगे, ये जो है एक सवाल है एसओएल प्रशासन को समझना चाहिए था। और कुछ दिन पहले ही जो है उनका रिजल्ट डिक्लेयर करके उन्हें जो है एडमिशन दे देना चाहिए था और स्टडी मटेरियल दे देना चाहिए था, क्योंकि अगर अभी एग्जाम होगा भी तो बहुत सारे छात्र जो है फेल हो जाएंगे और इसका पूरा जिम्मेदारी जो है एसओएल प्रशासन का बनता है, क्योंकि अभी तक ना तो उन्हें जो है स्टडी मटेरियल दिया गया है, ना ही उन्हें जो है ठीक से सिलेबस पता है। और इसी कारण से अगर उनका एग्जाम होता है नवंबर दिसंबर में, तो साफ साफ है या तो घटिया रिजल्ट आएगा या फिर फेल हो जाएंगे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आपका रजिस्ट्रेशन जो है कम से कम एक हफ्ते के अंदर जो है, यानी कि दस तारीख तक जो है स्टार्ट कर दिया जाएगा। फिर जो है आप अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में लॉगिन करके जो है अपना रजिस्ट्रेशन जो है कर सकते हो। तो ये जो है कंफर्म है कि एक हफ्ते के अंदर में जिन कोर्सेज का रजिस्ट्रेशन जो है स्टार्ट नहीं किया गया है तो वो जो है स्टार्ट कर दिया जाएगा। और फिर जो है जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो इस तरीके से जो है आपके सामने जो है ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, online examination form for semester third UG दो हज़ार इक्कीस बाईस क्लिक ईयर, यानी कि यहाँ पे अगर आप थर्ड सेमेस्टर के छात्र हैं तो थर्ड सेमेस्टर लिखा आएगा, अगर आप फिफ्थ सेमेस्टर के छात्र होंगे तो फिफ्थ सेमेस्टर के लिखा आएगा। तो आप अपना स्टूडेंट डैशबोर्ड जो है चेक करते रहें। दस तारीख तक जो है एडमिशन स्टार्ट कर दिया जाएगा, तो ये जो है निश्चिंत रहे। बाकी अगर कोई सवाल है या फिर कोई अर्जेंट आपका जो है कन्फ्यूजन है तो आप हमें जो है डायरेक्ट जो है Instagram पे भी जो है पूछ सकते हो। बाकी रिजल्ट को लेके भी जो है बहुत सारे परेशान है कि आखिर उनका रिजल्ट जो है पिछले सेमेस्टर का कब तक डिक्लेयर किया जाएगा, चाहे वो सेकेंड सेमेस्टर का हो या फिर फोर्थ सेमेस्टर का। तो दोस्तों, आपका रिजल्ट भी जो है लगभग एक से दो हफ्ते के अंदर में जो है डिक्लेयर कर दिया जाएगा। खासकर बीए प्रोग्राम की बात करूं तो लगभग जो है दस से पंद्रह तारीख के अंदर जो है आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा और फिर जो है आप अपना रिजल्ट भी जो है चेक कर सकते हो। तब तक जो है इंतजार करें, जब भी कोई अपडेट होगा हम आपको वीडियो के माध्यम से जो है सूचित करते रहेंगे। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पे नए हैं चैनल को भी SUBSCRIBE जरूर कर लीजिएगा ताकि इसी तरह से वीडियो आपको मिलता रहे। बाकी अगर आपने हमें Instagram पे फॉलो नहीं किया तो हमें Instagram पे भी फॉलो करें ताकि आप वहाँ पे जो है डायरेक्ट हमसे जो है कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।